नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SP news 91 में। संविदा कर्मियों को निकल लेकर एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ रही है। Samvida karmi latest news. जी हाँ दोस्तों, इक्यानवे हज़ार samvida karmi honge permanent. जी इकतालीस विभागों ने जानकारी भेज दी है। इकतालीस विभाग में जितने भी संविदा कर्मचारी हैं और सरकार की शर्तों के अनुसार उन्होंने संविदा कर्मियों के नाम को भेज दिया है। संविदा कर्मियों कर्मियों को बहाल करे सीएम ने आदेश दे दिया है। permanent permanent करने की का आदेश सीएम ने दे दिया है। इक्यानवे हज़ार samvida karmi honge permanent. जी हाँ दोस्तों, इकतालीस विभाग में ऐसे इक्यानवे हज़ार samvida karmi हैं जो permanent होने जा रहे हैं, जो सरकार की शर्तों के अनुसार सरकार के सारे रूल को फॉलो कर रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने मांगा है कितने साल की ड्यूटी उनकी होनी चाहिए, एक साल में कितना उनकी ड्यूटी होनी चाहिए, सब कुछ जो भी कुछ है इस खबर को लेकर इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। कितने साल तक उन्हें संविदा पद पर काम करने के बाद permanent किया जाएगा, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा इसी तरह के ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। संविदा कर्मचारी होंगे स्थायी, इक्यानवे हज़ार संविदा कर्मियों को मिलेगी राहत, बढ़ेगा वेतन। जी हाँ दोस्तों, 10 साल से भी अधिक समय से सरकार की अलग-अलग योजनाओं को चला रहे मध्य प्रदेश के इक्यानवे हज़ार से अधिक संविदा कर्मियों को चुनावी साल में राज्य सरकार राहत देने जा रही है। शासन ने सभी विभाग से पूछा कि उनके यहाँ कितने samvida karmi हैं, इसी हिसाब से तय किया जाएगा कि संविदा कर्मियों को क्या और कैसे लाभ दिया जाए। उच्च स्तरीय बैठक में तीन विकल्पों पर विचार किया जा रहा है। पहला यह है कि दैनिक वेतन भोगियों की तरह उन्हें स्थायी कर दिया जाए और सरकार से मिलने वाली सुविधा बढ़ा दी जाए। दूसरी, उनकी रिटायरमेंट की आयु नियमित कर्मचारियों की तरह कर दी जाए। तीसरी, उन्हें नई भर्तियों में प्राथमिकता में वरिष्ठता देने के साथ ही बोनस अंक दिए जाएं। और चौथी, स्थायी कर्मी बनाने के साथ उन्हें समान कार्य और समान वेतन से जोड़ा जाए। जी हाँ दोस्तों, ये उनकी चार मांगे रही है। सूत्रों का कहना है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 11 मई को संविदा कर्मियों की महापंचायत बुलाई है। जी हाँ दोस्तों, 11 मई को 11 मई को संविदा कर्मियों की महापंचायत बुलाई है शिवराज सिंह चौहान ने। इसलिए तेजी से यह प्रयास किया जा रहा है कि किसी एक फॉर्मूले को तय करके मुख्यमंत्री के सामने प्रस्तुत किया जाए।
पूर्व में संविदा कर्मियों की हड़ताल के बाद तय हुआ था कि नए प्रारूप के बारे में वित्त मंत्री जयंत मल्ल से चर्चा होगी। दो मई को तमाम संविदा कर्मचारी संगठन के लोग उनसे मिल मिल सकते हैं। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश के जो बड़े विभाग हैं उनमें संविदा कर्मियों की कितनी संख्या है, तो सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं। आप देख सकते हैं जनजातीय विभाग में बयालीस हज़ार छः सौ छियालीस आपके संविदा कर्मी हैं। स्वास्थ्य विभाग में तेईस हज़ार एक सौ छप्पन, पंचायती ग्राम विकास में आठ हज़ार एक सौ तिरानवे और ऊर्जा विभाग में छः हज़ार तीन सौ तीन, स्कूल शिक्षा विभाग में तीन सौ चौरासी और महिला एवं बाल विकास विभाग में पंद्रह सौ नवासी और आपका लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी में एक हज़ार दो सौ सत्ताईस टोटल अभ्यर्थी मध्य टोटल संविदा कर्मी मध्य प्रदेश के अंतर्गत काम करते हैं। इकतालीस विभागों ने भेजी जानकारी। अभी तक इकतालीस विभागों ने बताया है कि उन्हें यहाँ कितने संविदा उनके यहाँ कितने संविदा कर्मी हैं। इसमें जेल विभाग और धार्मिक एवं धर्म सौ एक ही संविदा कर्मी हैं। खनिज विभाग और श्रम विभाग को ने कहा कि उन्हें यहाँ को उनके यहाँ कोई नहीं है। संविदा कर्मियों को बहाल करें। जी हाँ दोस्तों, संविदा कर्मियों के संगठन मध्य प्रदेश संविदा संयुक्त संघर्ष मंच ने शासन को स्पष्ट कर दिया है कि उन्हें न केवल नियमित किया जाए बल्कि सालों से किसी न किसी वजह से अथवा अनियमितताओं के आरोप लगाकर हटाए जा रहे बीस हज़ार संविदा कर्मियों को भी बहाल किया जाए। जी हाँ दोस्तों, उनकी सरकार से गुहार है। उन्होंने सरकार के सामने अपनी मांग रखी है कि किसी बिना किसी कारण के या फिर कोई ना कोई छोटी मोटी वजह देखकर जो बीस हज़ार संविदा कर्मियों को निकाला गया है उन्हें भी काम पर रखा जाए। तो ये थी आज की जानकारी। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।